नमस्कार, State Times न्यूज में आपका स्वागत है। नजर डालेंगे दिन भर की बड़ी गतिविधियों पर। श्रीनगर के सोपोर में हुए एक आतंकवादी हमले में बीडीसी मेंबर, उनके सिक्योरिटी गार्ड और एक आम नागरिक जख्मी हुआ है। जानकारी के मुताबिक पीएसओ की मृत्यु हो गई है। इस हमले की जिम्मेवारी किसी आतंकवादी गुट ने अभी तक नहीं ली है। सुरक्षा बल इलाके की घेराबंदी कर तलाशी अभियान चला रहे हैं। घाटी में आतंकी साजिश नाकाम। उत्तरी कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के सीमावर्ती करास सेक्टर से पुलिस ने रविवार को हथियारों का जखीरा बरामद कर इलाके में अशांति फैलाने की एक बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया है। इसमें पांच ए के फोर्टी सेवन राइफलें, सात पिस्तौल और भारी मात्रा में कारतूस शामिल है। महबूबा मुफ्ती ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि पत्थर और बंदूक उठाने से किसी समस्या का समाधान नहीं होगा। हम अपनी बात शांतिपूर्ण तरीके से रख सकते हैं। कुछ लोग चाहते हैं कि घाटी के लोग बंदूक उठाएं ताकि यहां के युवाओं पर पीएसए लगाया जा सके। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने पीडीपी के युवा नेता वहीउद रहमान परा पर हथियारों की तस्करी और टेरर फंडिंग के आरोप लगाए हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस कुलगाम ने कुलगाम में उन गाड़ियों के खिलाफ एक मुहिम चलाई जिनके पास की प्रॉपर डॉक्यूमेंट या रजिस्ट्रेशन नहीं थी। इस मौके पर कई गाड़ियों के चालान किए गए। जम्मू शहर में बढ़ते कोरोना वायरस के मामलों को देखते हुए एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा रैट टेस्ट करने की मुहिम चलाई जा रही है और जगह जगह पर लोगों के रैट टेस्ट किए जा रहे हैं। डिविजनल कमिश्नर डॉक्टर राघव लंगर और जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मेयर ने मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स का दौरा कर वहां चल रहे परियोजनाओं का जायजा लिया। डोगरा फ्रंट शिवसेना ने पीएचई डिपार्टमेंट के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया। इन लोगों ने कहा कि पानी की निर्विघ्न सप्लाई को सुचारू बनाने के लिए डिपार्टमेंट कोई काम नहीं कर रहा है, जिस वजह से लोगों को परेशानी उठानी पड़ रही है। State Times न्यूज में आज बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।